जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों सबसे पहले तो आप सभी के लिए नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं, हैप्पी न्यू ईयर दोस्तों। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है ये आर्मी की स्पेशल क्लास है, ठीक है। मतलब आर्मी के जो रिटन एग्जाम होते हैं उनमें किस टाइप के जीके क्वेश्चंस आते हैं वो क्वेश्चंस मैंने इसमें सेलेक्ट किए हैं। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टेड है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? ऑप्शन है आपके 1960, 1925, 1921 या फिर 1911। तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी 1911। 1911 में भारत की राजधानी दिल्ली को बनाया गया था। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? ऑप्शन है आपके पृथ्वी, बुध, शुक्र या फिर मंगल। तो दोस्तों जो सबसे चमकीला ग्रह है वो है शुक्र। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर है ऑप्शन सी शुक्र, ठीक है। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? ऑप्शन है आपके बाघ, शेर, हाथी या फिर हिरन। तो भारत का जो राष्ट्रीय पशु है वो है दोस्तों बाघ, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर ऑप्शन ए बाघ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, भारत का राष्ट्रीय गीत किसने लिखा था? ऑप्शन है आपके रविंद्रनाथ टैगोर, राजा राममोहन राय, बंकिम चंद्र चटर्जी और अरुंधति राय। तो क्वेश्चन नंबर फोर का जो सही आंसर है वो है option A, sorry option C Bankim Chandra Chatterjee, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, महात्मा गांधी को सबसे पहले राष्ट्रपिता किसने कहा? महात्मा गांधी को सबसे पहले राष्ट्रपिता किसने कहा था? ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर है ऑप्शन ए सुभाष चंद्र बोस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें, और अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे टेलीग्राम चैनल से इस वीडियो की जो है वो पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। ऑप्शन है आपके पीयूष ग्रंथि को, थायराइड ग्रंथि को, लार ग्रंथि को या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों मास्टर ग्रंथि कहा जाता है पीयूष ग्रंथि के लिए। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर है ऑप्शन ए पीयूष ग्रंथि। क्वेश्चन नंबर सेवन है, कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा है? ऑप्शन है आपके लोहा, निकल, ग्रेफाइट या फिर हीरा। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है आपका ऑप्शन डी, कार्बन का जो सर्वाधिक शुद्ध रूप है वो है दोस्तों हीरा। क्वेश्चन नंबर एट, किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया था? ऑप्शन है आपके लोहा, सॉरी तांबा, लोहा, निकल या फिर एल्यूमिनियम। तो दोस्तों मानव के द्वारा जो सबसे पहले धातु का प्रयोग किया गया था वो था तांबा। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है ऑप्शन ए तांबा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आप सभी को बता दें कि दोस्तों ये जो वीडियो है ये केवल आर्मी के लिए है। इसमें आर्मी से संबंधित जो भी रिटन एग्जाम में इनके क्वेश्चंस आते हैं पूरे के पूरे क्वेश्चंस मैं इसमें लेकर आया हूँ आपके लिए। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है, अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा दिखता है? तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी को पता होना चाहिए, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और ये जो क्वेश्चन है वो बार बार आपके एग्जाम में रिपीट होता रहता है। तो अंतरिक्ष यात्री के लिए आसमान दिखता है दोस्तों काला, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है ऑप्शन सी काला। क्वेश्चन नंबर दस है, दूरबीन का आविष्कार किसने किया? ऑप्शन आपके सामने आ चुके हैं दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर है ऑप्शन ए गैलीलियो, ठीक है। दूरबीन का आविष्कार किया था गैलीलियो ने। तो ये थे आज के दस क्वेश्चन जो कि स्पेशल आर्मी की क्लास के लिए, आर्मी क्लास था। तो इंडियन आर्मी में जो भी रिटन एग्जाम से संबंधित एग्जाम में जो भी विषय आते हैं, जैसे आपके रीजनिंग हो गई, उसके बाद में आपका जनरल नॉलेज हो गई, करंट अफेयर्स हो गई, वो सभी हम अपने चैनल पर कवर करते रहते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।